सीधा रुख कर लेते हैं। हमारे साथ स्वामी यतींद्रानंद गिरी महाराज जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, महामंडलेश्वर हैं श्री पंच दशनामा जूना अखाड़े से। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका, प्रणाम।
जी, सभी को नमस्कार, हमारी बहुत बहुत शुभकामना।
स्वामी जी, सबसे पहले क्योंकि शुभ घड़ी का जो इंतजार बरसों से किया जा रहा था, वो इंतजार जो है वो अब पूरा होता हुआ नजर आ रहा है। पहली प्रतिक्रिया आपसे चाहूंगा, क्योंकि तैयारियां जो है वो जोर शोर से चल रही हैं, लेकिन इस शुभ घड़ी को लेकर पहली प्रतिक्रिया आपकी।
हेमंत जी, ये जो प्रतीक्षा है वास्तव में अगर अयोध्या में आकर आप देखें, और अयोध्या क्या मैं कहता हूँ पूरे देश में अगर देखें तो धैर्य छूटता सा जा रहा है और लग रहा है कि कैसे ही 22 तारीख आए, 22 तारीख आए, 22 तारीख आए क्योंकि इसकी प्रतीक्षा कोई एक दो दिन से नहीं हो रही, 500 वर्षों से इस शुभ घड़ी की प्रतीक्षा है।
जी, जी, बिल्कुल।
और इस शुभ घड़ी की प्रतीक्षा के लिए, देखने के लिए और इस शुभ घड़ी को लाने के लिए 77 बार आंदोलन और युद्ध करने पड़े और लाखों बलिदान करने पड़े। लाखों बलिदान के बाद आज ये स्थिति आई है कि वो शुभ घड़ी हमारे एकदम निकट आ रही है और हम वो सौभाग्यशाली लोग हैं।
जी।
500 वर्ष में न जाने कितनी पीढ़ियां उनकी आंखें तरस गई इस शुभ घड़ी को देखने के लिए, लेकिन हम वह सौभाग्यशाली पीढ़ी हैं कि जो इन नेत्रों से वो देख सकेंगे।
जी स्वामी जी, ये जो प्राण प्रतिष्ठा का जो तारीख और उसके बाद साथ जो समय दरअसल निर्धारित किया गया है, उसको लेकर 40 मिनट की जो पूजा पद्धति रहेगी, पूजा की जो प्रक्रिया रहेगी, उसको अगर हम थोड़ा सा समझें आपके द्वारा तो वो क्या बड़ा महत्वपूर्ण है, वो वक्त, वो क्षण, वो पल, क्योंकि हर कोई वहां पर पहुंचने तो नहीं वाला, लेकिन Hindi Khabar के माध्यम से दर्शकों तक जरूर पहुंचे।
हाँ। हाँ, आ रही।
स्वामी जी, स्वामी जी, मेरा सवाल ये, शायद आप तक आवाज नहीं पहुंची थी पहले, मेरा सवाल ये कि 40 मिनट की वो जो पूजा होनी है, प्राण प्रतिष्ठा का जो कार्यक्रम है, बड़ा महत्वपूर्ण है, ऐतिहासिक है, जैसा कि आपने अभी बताया भी। मेरा सवाल ये कि उसको अगर हम थोड़ा पूजा पद्धति को थोड़ा समझ पाएं, अपने दर्शकों तक पहुंचा पाएं, कितना विशेष वो कार्यक्रम।
देखिए, अभी वो केवल एक मूर्ति है और पूजा मूर्ति की कदापि नहीं होती है।
जी,
मूर्ति तो चौराहों पे भी लगी है, लोगों के घरों में लगी रहती है, पार्कों में लगी रहती है, लेकिन जब उस मूर्ति में वेद जो भगवान हैं, वैदिक रीति रीति से विधि पूर्वक जब प्राण की प्रतिष्ठा होती है,
हम्म, हाँ,
तो तब वह मूर्ति मूर्ति नहीं रहती, वो देवता का विग्रह बन जाता है, देव विग्रह बन जाता है। वह जागृत हो जाती है, वो चिन्मय हो जाती है, वो चिदानंद हो जाती है, वो प्राणस्वरूप हो जाती है और फिर उसकी पूजा अर्चना शुरू होती है।
जी।
तो वेद में जो विधि है, उस विधि के अनुसार भारत के जो सर्वश्रेष्ठ मूर्धन्य वैदिक ब्राह्मण हैं, वो यहाँ पर उस प्राण प्रतिष्ठा के पूरे के पूरे आयोजन को करा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उसमें उस मूर्ति के अंदर पंच तत्व की, पंच धातुओं की, पंच महाभूतों की, पंच देवों की और हिरण्यगर्भ, ज्योतिर्मय हिरण्यगर्भ की प्राण प्रतिष्ठा मंत्रों के द्वारा होती है।
हम्म।
मूर्ति को अन्नाधिवास करते हैं, फलाधिवास करते हैं, जलाधिवास करते हैं और तरह तरह के वास, वस्त्राभिवास भी करते हैं। तरह तरह के वास कराने के बाद और पूरी वैदिक रीति से, क्योंकि देवता मंत्रों के अधीन होते हैं और उससे फिर वह मूर्ति चिन्मय हो जाती है, चैतन्यमयी हो जाती है, जागृत हो जाती है।
जी।
फिर उस मूर्ति की पूजा अर्चना एक देव विग्रह के रूप में प्रारंभ होती है और वही सारी विधियां यहाँ चल रही हैं।
हम्म।
और अंत में जो 40 मिनट का आप बता रहे हैं, वो 40 मिनट इन सारी जो पूजाएं हैं उनके बाद हिरण्यगर्भ की उसमें स्थापना के रहेंगे।
जी जी। जी स्वामी जी, क्योंकि ये जो क्षण है, ये जो पल है, हम जैसी जो पीढ़ी है वो देख पा रहे हैं, इस पल का गवाह बनेंगे। जाहिर सी बात है, बड़े सौभाग्यशाली हर कोई इस वक्त है ज़रूर, लेकिन सबके बीच में जैसा जिक्र बार बार हो रहा है कि कलयुग में त्रेता युग जैसी स्थिति है, त्रेता युग वाला माहौल है, लौकिक नहीं अलौकिक पल और ये क्षण महसूस क्या कर पा रहे हैं आप?
बिल्कुल, यहाँ तो अयोध्या की तो गली गली में, पूरी अयोध्या में मैं दो दिन से यहाँ आया हुआ हूँ, उससे पहले भी कुछ दिन पहले आया था।
जी। जी।
जो कल आनंद था वह आज नहीं है, आज उस आनंद में और बढ़ोतरी हो गई है। पल पल वो आनंद बढ़ता जा रहा है, रोमांच बढ़ता जा रहा है।
हम्म।
और आज अयोध्या, आज से पहले जो अयोध्या का स्वरूप था वो स्वरूप आज नहीं है। आज हर आदमी प्रफुल्लित दिख रहा है, दुल्हन की तरह अयोध्या सज रही है और हर व्यक्ति यहाँ जिसको भी पूछो आनंद आ रहा है, आनंद आ रहा है।
जी।
तो वास्तव में जो आज अयोध्या का स्वरूप है, अयोध्या में अगर कहा जाए तो बदला कुछ नहीं है।
हम्म।
अयोध्या का जो स्वरूप था, जो अयोध्या कभी त्रेता युग में थी, जैसा अयोध्या का वैभव था, ऐश्वर्य था, सौंदर्य था, माधुर्य था, वो कहीं ना कहीं आज लौट कर आ रहा है।
जी।
और आज अयोध्या एक नए परिवेश में दिखाई दे रही है।
हम्म।
और केवल अयोध्या नहीं, आज पूरा का पूरा देश, गांव-गांव, घर-घर में
जी।
कहीं ना कहीं ऐसी राम लहर चल रही है कि हर घर में कैसी 22 तारीख आए तो हम कीर्तन करेंगे, हम सुंदरकांड करेंगे, हम भंडारा करेंगे, हम रामधुन गाएँगे, हम अयोध्या जाएँगे। आज पूरे देश के अंदर और विदेशों से भी ये समाचार आ रहे हैं।
जी।
तो एक नया परिवेश, एक नया उमंग, जिसका वर्णन, जो आनंद की अनुभूति है उसका वर्णन नहीं कर सकते, केवल कल्पना कर सकते हैं।
बिल्कुल।
बहुत आनंद यहाँ पर गली गली में छा रहा है।
ठीक। स्वामी जी कहते हैं कि विधि का विधान कभी मिटाया नहीं जा सकता और प्रभु श्री राम ने तो बड़ी परीक्षा दी है, जैसा आपने कहा भी, हम सब जानते भी हैं, 500 साढ़े पाँच सौ साल का इंतजार करना पड़ा।
जी।
तो ये विधि का विधान था कि इस वक्त ही ये संभव हो सकता था, क्या ऐसे माने, ऐसे समझें? और ये आ, कई आ, जो परिश्रम किए राम भक्तों की परिश्रम, साधु संतों के परिश्रम, उनकी तपस्या, उसी का नतीजा है।
हाँ, देखिए, ये कहा है कि लाभ हान जीवन मरण यस अपयस विधि हाथ। कुछ ऐसे कर्म होते हैं, कुछ ऐसी बातें होती हैं जो विधाता के हाथ में होती हैं।
हाँ।
अयोध्या सभी जानते हैं कि अयोध्या एक श्रापित नगरी है। श्री जानकी जी ने जो श्राप दिया था श्री विहीनता का, तो अयोध्या में सब कुछ होने के बाद भी एक उदासी दिखती थी, एक उजाड़पन दिखता था, एक खामोशी दिखती थी।
जी।
लेकिन 500 वर्ष से सतत श्री राम लला के लिए जो लोगों की एक आंतरिक लहर रही, जो प्रयास रहा, जो बलिदान रहे, जिस प्रकार से लोगों ने आत्म उत्सर्ग कर दिया, उस सबको देखते हुए, उन सब की उन चेष्टाओं को देखते हुए कहीं ना कहीं श्री जानकी जी को भी लगा कि अब अयोध्या की श्री को वापस कर देना चाहिए।
हाँ।
तो आज मुझे लगता है ये 500 वर्ष से सतत जो अयोध्या के प्रति एक संघर्ष के रूप में, तपस्या के रूप में लोगों की एक भावना चल रही थी, तो उस भावना का ही फल है कि आज श्री जानकी जी ने अयोध्या को, अयोध्या का वैभव फिर से लौटाया है और अयोध्या सज धज कर खड़ी हो पा रही है। तो ये सब विधाता की ही लीलाएँ हैं। और मैं कहता हूं कि जिस समय ये आंदोलन चल रहा था आखिरी, बहुत बार ऐसे मोड़ आए कि जब लगा कि अब समझौता हो जाएगा, मंदिर भी बनेगा, मस्जिद भी कहीं ना कहीं बन जाएगी, लेकिन समझौता हुआ नहीं।
जी जी।
और हम लोग भी कहते थे अरे क्यों राजनीति कर रहे हो, लेकिन लगता है कि श्री राम की ही ये लीला थी।
हम्म।
अगर उस समय मंदिर बनता तो एक छोटा सा मंदिर बन के रह जाता, लैया चना का प्रसाद बट रहा होता।
जी। हाँ।
जो आज मंदिर का जो स्वरूप है, आज जो विशालतम भव्यतम मंदिर का स्वरूप है, ये तब ना हो पाता।
जी।
तो कहीं ना कहीं प्रभु श्री राम की ही लीला है कि वो आज ही होना था, तो इसलिए आज ही हो रहा है।
बिल्कुल। स्वामी जी, एक आखिरी सवाल आपसे लेना चाहूंगा, जो जिसको लेकर एक जिक्र हुआ कि अपूर्ण मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा संभव नहीं, शंकराचार्य जी की ओर से जो जिक्र किया गया है, उस पर आप क्या कहें?
देखिए, शंकराचार्य हैं, बोलने की सबको आज़ादी है, लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा कि कब बोलना चाहिए, कब नहीं बोलना चाहिए, कितना बोलना चाहिए, कितना नहीं बोलना चाहिए, ये उनको भी विचार करना चाहिए।
जी।
और ये प्रलाप का समय नहीं है, इस समय तो आनंद का समय है। और ये परंपरा रही है, जो बड़े मंदिर होते हैं उनमें जब गर्भगृह की और रचना बन जाती है तो मूर्ति की स्थापना हो जाती है, उसके बाद मंदिरों का विस्तार होता रहता है और बाद में जब मंदिर का शिखर बनता है, शिखर जब बनता है तो शिखर पर कलश स्थापित होता है, ध्वजा स्थापित होती है और शिखर की भी प्राण प्रतिष्ठा होती है।
जी।
तो ये तो सदा से नियम रहा है, कोई ऐसी कोई नई बात नहीं है।
ठीक,
मंदिर बाद में बनते रहे हैं, बनते रहते हैं, तो ऐसी कोई भी शास्त्र के विरुद्ध बात नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल।
और ये तो रामलला का मंदिर है, इसमें मुहूर्त की क्या बात है।
राम में माहौल है और राम में माहौल में हर कोई दरअसल इस क्षण को पा लेना चाहता है।
सुदिन सुअवसर होई तब, हाँ, सुदिन सुअवसर होई तब राम होई जुबराज।
स्वामी जी माफी के साथ रोक रहा हूं। बहुत बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी यतींद्रानंद गिरी महाराज जी हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चर्चा में, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो कुल मिलाकर राम में जो माहौल पूरे देश प्रदेश के अंदर बना हुआ है, अयोध्या में भी उसकी एक झलक लगातार तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं और ऐसे ही तमाम मेहमानों से आपको रूबरू कराते रहेंगे। इसके साथ खास पेशकश में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Hindi Khabar. नमस्कार।